अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का मेरा मकसद जो है वो आपके साथ एक छोटी सी डिस्कशन का है। एक्चुअली आप सब लोग जानते हैं कि मैं जो है वो SC-E-Learning के ऊपर टेस्ट जो है बच्चों के टेस्ट सेशन मैनेज करता हूँ बिज़नेस लॉ का। उस हवाले से मुझे कुछ ऐसी मिस्टेक सामने आई हैं, देखने को मिली हैं, जिनकी डिस्कशन जो है वो मैं समझता हूँ ज़रूरी है और मे बी आप लोगों को इससे फ़ायदा हासिल हो जाए जो पेपर में आप लोग मिस्टेक्स ना करें। इस तरह की मिस्टेक्स हैं जो मोस्टली कॉमनली जो है वो बच्चों में देखने के लिए आई। जो मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स यूज़ कर रहा हूँ टेस्ट के, वो सिर्फ एक स्पेसिफिक अगर बच्चे के यूज़ हो रहे हैं तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो सिर्फ उसी की मिस्टेक है। उस उन जो है वो स्क्रीनशॉट्स का यहाँ पे आने का मकसद ये है कि ये वाली मिस्टेक्स रिपीटेडली जो है वो बच्चे कर रहे हैं, इस वजह से इस तरह के जो स्क्रीनशॉट्स हैं इनको यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो सबसे पहले चूँकि आपका क्वेश्चन नंबर वन जो एम सी क्यूज़ का होता है, तो एम सी क्यूज़ की ये हम मैं इसे मिस्टेक तो नहीं कह सकता, लेकिन ये एक चीज़ है जो आप लोगों से डिस्कस करना ज़रूरी है। देखें आपकी स्क्रीन पर जो शो हो रहा है M C Qs number one, M C Qs number two and M C Qs number three, उसके साथ इसके ऑप्शंस लिखे गए हैं डी, ए और सी, और साथ इसके ऑप्शंस में जो लिखा हुआ था, फॉर एग्जांपल ऑप्शन डी जो माइनर था वो माइनर लिखा गया है, ऑप्शन ए जो है वो वॉइड था तो वॉइड लिखा गया है, ऑप्शन सी जो माइनर था वो माइनर लिखा गया है। देखें ये गलत नहीं है, पहली बात तो आप ये समझ लें, ये जो तरीके से बच्चे ने इसको सोल्व किया ये गलत नहीं है, लेकिन जो आप माइनर, वॉइड और माइनर पूरा ऑप्शन लिख रहे हैं ना, ये पूरा ऑप्शन लिखना आपका वक्त ज़ाया कर रहा है। इससे ये सब बिल्कुल भी नहीं है कि आपका एक नंबर का एम सी क्यूज़ है, आप ये आगे जो है वो ऑप्शन कंप्लीट नहीं लिखेंगे तो आपको 0.75 मार्क्स मिल जाएंगे, 0.5 मार्क्स मिलेंगे, जो कि प्रेजेंटेशन पे अच्छा इफेक्ट जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। मोर देन इनफ है सिर्फ ऑप्शन नंबर मेंशन करना। फर्स्ट एम सी क्यूज़ का ऑप्शन डी बनता है, सिर्फ डी लिखें। और एक और चीज़, कैपिटल लेटर जो है वो बेस यूज़ ना करें, ये आपकी प्रेजेंटेशन में आ सकता है। अच्छी प्रेजेंटेशन के लिए जिस तरह से जो एग्जामिनर ने लिखा हुआ है ना, एग्जामिनर ने क्वेश्चन पे ऑप्शंस लिखे हुए हैं, ए लिख के उसके बाद ब्रैकेट्स उसके डाली हुई हैं, बी लिख के जो है वो स्मॉल लेटर्स में उसके इर्द गिर्द ब्रैकेट डाली हुई हैं। आप इस तरह से बिल्कुल एग्जैक्ट उसी तरह से लिखते हैं, ये अच्छी प्रेजेंटेशन में आता है। आप कैपिटल लेटर्स यूज़ ना करें अपनी तरफ से, बच्चे लिख देते हैं कैपिटल लेटर्स में ए बी सी, ये अच्छी प्रेजेंटेशन हो सकती है, लेकिन पूरा का पूरा ऑप्शन लिखना जो है वो थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट है इस सेंस में कि आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं, बेसिकली फजूल टाइम आप एक चीज़ पे लगा रहे हैं, आप वही टाइम जो है वो आगे अपने थ्योरी के क्वेश्चंस में केस स्टडी के क्वेश्चन को एलोकेट कर सकते हैं, उनको दे सकते हैं। वहाँ पे तो आपका ख़ास तौर पे इस तरह के थ्योरी के पेपर्स में एक एक सेकंड जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। आखिर में जो है वो बच्चों के कई बार क्वेश्चन पूरे नहीं हो रहे थे। जहाँ से भी हमें टाइम बचे, हमें बचाना चाहिए, बजाय इसके कि जो है वो फजूल टाइम वेस्ट किया जाए। फिर देखें एक इनकन्सिस्टेंसी भी आ जाएगी ना बीच में। अब कोई ऑप्शन जो है वो दो तीन लाइन्स का ऑप्शन है, अब वो आप दो तीन लाइन का ऑप्शन लिखने बैठ जाएंगे। अगर आप कहेंगे कि चलो ये बड़ा ऑप्शन है, ये मैं ऑप्शन नंबर नहीं लिखता, बाकी सारों का मैं ऑप्शन जो है वो नेम्स लिख देता हूँ, पूरे पूरे ऑप्शन लिख देता हूँ, तब भी जो है वो एक बुरा इफेक्ट जाएगा प्रेजेंटेशन के हवाले से। तो एक ये चीज़ है कि आप सिंपल ऑप्शन नंबर दें और जो है वो स्मॉल लेटर में अपना ए बी सी ऑप्शन लिख दें। ये कॉमनली चीज़ जो है वो बच्चों में मुझे एम सी क्यूज़ के हवाले से नज़र आई, एम सी क्यूज़ की प्रेजेंटेशन के हवाले से। उसके बाद अगर हम आ जाएं अपनी जो है वो थ्योरी के ऊपर, तो ये देखें क्वेश्चन नंबर फोर। अब बच्चे जो है ना वो क्वेश्चन को ठीक तरह से पढ़ते हैं, पढ़ के रिक्वायरमेंट नहीं देखते, या अगर रिक्वायरमेंट देख भी लेना तो बजाय इसके कि रिक्वायरमेंट के मुताबिक उस सिचुएशन को एड्रेस करें जो उन्हें आता है वो लिखने की कोशिश करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखें, in light of Contract Act 1872 explain the following cases whether the parties are discharged from contract. आपने बताना क्या है कि इन फॉलोइंग कंडीशंस में, इन फॉलोइंग जो है वो सिनेरियोज में, इन फॉलोइंग केस स्टडीज़ में पार्टीज़ डिस्चार्ज हुई हैं या नहीं हुई। अगर हम टेस्ट को देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन देखें, it is avoidable. पहले में जो है वो पहले ए में it is voidable लिखा हुआ है, दूसरे में भी it is voidable लिखा हुआ है। मतलब ये कि वॉइडेबिलिटी के बारे में तो क्वेश्चन ही नहीं था, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, वॉइडेबल है या नहीं है, that was not the question. Question क्या था कि बताएं पार्टीज डिस्चार्ज हुई हैं कि नहीं। आपका जो भी फोकस होना चाहिए था वो इस चीज़ पे होना चाहिए। ये एक बच्चे ने नहीं, ये मोर देन फिफ्टी परसेंट बच्चों ने इस क्वेश्चन का इसी तरह आंसर दिया हुआ था कि जो है वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, इस इस केस में कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, इस केस में कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है। That may be correct, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, लेकिन मसला ये है कि क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन कुछ और है। क्वेश्चन है कि आप बताएं डिस्चार्ज हो चुके हैं या नहीं पार्टीज़ जो हैं वो इस केस में। तो दूसरी चीज़, ये प्रेजेंटेशन जो है वो भी आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने हर पेज के ऊपर एक पार्ट लिखना है। जैसे इन्होंने एक पेज पे एक से ज़्यादा क्वेश्चन लिखे हुए हैं, ये बहुत ही इनअप्रोप्रिएट जो है वो प्रेजेंटेशन है। आपको हर पेज पे आई कैब एग्जामिनेशन में, मे बी ये इस वजह से क्योंकि क्लास टेस्ट है तो बच्चों ने थोड़ा सा इसको लाइट लिया हो, लेकिन जो आई कैब लेवल पे आपने हर क्वेश्चन के ऊपर, हर जो है वो पेज के ऊपर अलग अलग पार्ट सॉल्व करना है। पार्ट ए पहले जो है वो क्वेश्चन पेज पे सॉल्व करें, पार्ट बी जो है वो दूसरे पेज पे सॉल्व करें। और एक और चीज़, अगर एक क्वेश्चन के एक से ज़्यादा पार्ट हैं, ये मैं और बेटर प्रेजेंटेशन की आपको बात बताने लगा हूँ, इससे आपकी प्रेजेंटेशन जो है वो और अच्छी जो है वो नज़र आएगी। अगर एक पेज पे एक से ज़्यादा पार्ट्स हैं, सॉरी एक क्वेश्चन के एक से ज़्यादा पार्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल क्वेश्चन वन है उसमें चार पार्ट्स हैं, ए है, बी है, सी है, डी है। क्वेश्चन टू है उसके दो पार्ट्स हैं, ए और बी। अब क्या करते हैं बच्चे, क्वेश्चन वन का ए पार्ट पहले कर दिया, फिर क्वेश्चन टू का ए पार्ट कर दिया, फिर क्वेश्चन थ्री शुरू कर दिया, फिर क्वेश्चन वन का बी पार्ट कर दिया। ये बिल्कुल ही जो है वो गलत प्रेजेंटेशन है। आपको क्वेश्चन वन का ए पार्ट ज़्यादा अच्छा आता है, आपको बी पार्ट ज़्यादा अच्छा आता है, आप बी पार्ट ए से पहले कर दें, ए बाद में कर दें, डी पार्ट पहले कर दें, सी बाद में कर दें, ये ठीक है। लेकिन क्वेश्चन वन का कुछ हिस्सा शुरू में कर देना, कुछ हिस्सा दरमियान में जाके करना और कुछ हिस्सा एंड पे जाके करना, ये इनअप्रोप्रिएट है। आपने क्वेश्चन वन शुरू किया है, आपको पार्ट ए आता है, आपने कर दिया, उसके बाद आपको पार्ट सी आता है, आपने दूसरे नंबर पे पार्ट सी कर दिया, उसके बाद आपको पार्ट डी आता है, आपने पार्ट डी कर दिया, पार्ट बी आपका रह गया, आप पार्ट बी की जगह छोड़ के आगे चले जाते हैं, क्वेश्चन टू पे मूव करते हैं। समझ रहे हैं बात को? मतलब एक जो है वो क्वेश्चन के अगर पार्ट्स हैं ना, तो उनको कोशिश करें आपने कंसेक्यूटिवली सॉल्व करना है। अगर आपको नहीं आता आप उसकी जगह छोड़ के आगे चले जाएँ, लेकिन पार्ट्स को एक ही क्वेश्चन के अंडर कंसेक्यूटिवली सॉल्व किया जाना चाहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी प्रेजेंटेशन के लिए। एक ये चीज़ हो गई। उसके बाद जो मुझे चीज़ नज़र आई, अब ये देखें, ये डेफिनेशन थी। बच्चे जो है ना वो क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके बाद वो सोचते हैं कि हमने उस चैप्टर में उस चीज़ के बारे में क्या पढ़ा हुआ था, उस चीज़ के बारे में क्या पढ़ा हुआ था, और फिर वही चीज़ जो उन्होंने पढ़ी हुई होती है वो लिखते हैं, बजाय इसके कि वो क्वेश्चन को देख के सोचें कि ये क्या पूछना चाह रहा है। अब ये क्वेश्चन नंबर जो है वो वन बी अगर हम देखें, इसको फोकस करें तो इसमें पूछा गया था कि आपने टाइम बार डेट की डेफिनेशन लिखनी है। टाइम बार डेट क्या होता है ये लिखना है। और बच्चे ने जो है वो टाइम बार डेट के बारे में जितनी बातें पढ़ी हुई थी कि टाइम बार डेट जो है वो किस तरह से जो है वो उसकी पेमेंट क्लेम की जा सकती है, वो चीज़ें यहाँ पे लिख दी हैं। मतलब उसे टाइम बार डेट के बारे में उस चैप्टर में उसने सिर्फ यही जो है वो चीज़ें पढ़ी हुई थी, जबकि ये चीज़ नहीं पूछी गई, आपसे डेफिनेशन पूछी गई है। तो जब इस तरह का केस हो तो आपने डेफिनेशन ही लिखनी है। डेफिनेशन में आपने जो है ना, देखें डेफिनेशन जो है वो तो याद करने की चीज़ें हैं, क्रैम करने की चीज़ें हैं, दो दो तीन तीन लाइनें, वो आपको कम से कम जो है वो मिस नहीं होनी चाहिए चैप्टर में, वो आप लोगों को अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। और अब जिस तरह का B.Law का एग्जामिनर ने जो paper last two to three attempt से ले रहे हैं, उनमें वो थर्टी फाइव टू फोर्टी तक क्रैमिंग वाला पोर्शन में जा रहे हैं और यहाँ पे डेफिनेशंस भी आ, आ जाएंगी।
तो इस तरह से आपको डेफिनेशंस कम अज़ कम अच्छी तरह से याद होने चाहिए और क्वेश्चन को पढ़ के आप लोगों ने ये इवेल्युएट करना है कि क्वेश्चन जो एग्जामिनर है वो हमसे पूछ क्या रहा है और उसके बाद उसके आंसर देने की तरफ जाना है, बजाय इसके कि ये सोचने लग जाएँ कि इसमें इस टॉपिक का जिक्र हुआ है तो उस टॉपिक के बारे में हमें क्या क्या आता है, हम सारा कुछ लिख देते हैं। सर ने कहा था एक्स्ट्रा भी लिखते तो कुछ नहीं होता। एक्स्ट्रा लिखने की ये बात नहीं है कि आप जो है वो सब कुछ ही लिख दें, उस पॉइंट के बारे में जो पूछा गया है उसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन है, जो रेलिवेंट रिक्वायरमेंट है, उस रिक्वायरमेंट के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो रिक्वायरमेंट के पे पूरा उतरते हुए आपने लिखनी है, बजाय इसके कि आप उस पूरे टॉपिक के बारे में कुछ भी लिखना शुरू हो जाएं। ये एक आपकी जो है प्रेजेंटेशन के हवाले से भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो डालता है एग्जामिनर के ऊपर कि इस बच्चे को तो लिखना ही नहीं आता। तो एक ये चीज़ है। इसके अलावा जो कॉमन मिस्टेक मैंने जो है वो बच्चों में देखी उसमें थी सेंटेंस स्ट्रक्चर। पहली बात, आपने इसको मिसअंडरस्टैंड नहीं करना। मेरा ये बात कहने का हरगिज़ मतलब नहीं है कि जो एग्जामिनर है वो इंग्लिश की आपकी गलतियाँ निकालना शुरू हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं। इंग्लिश की अगर थोड़ी बहुत स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक हो जाए तो एग्जामिनर जो है वो इग्नोर कर देते होते हैं बिज़नेस लॉ में, अगर आपने कंसेप्ट सही लिखा हुआ है। लेकिन आपकी इंग्लिश इस तरह की है कि जो है वो सेंटेंस ही नहीं बन पा रहा। बात समझ रहे हैं? मतलब सेंटेंस की कोई सेंस नहीं बन रही, वो सेंटेंस में आप कहना क्या चाह रहे हैं वो कुछ नहीं बन रहा है। जैसे यहाँ पे ये जो क्वेश्चन थ्री बी में जो है वो बच्चे ने किया, ये सिर्फ इस बच्चे ने नहीं, इस बार मैंने बहुत सारे बच्चों की इंग्लिश मिस्टेक्स देखी हैं कि उन्हें अपनी तरफ से जब केस स्टडी लिखने की बात आती है, जब वो खुद से लिखना शुरू करते हैं, जब तक वो किताब वाला क्रैमिंग वाला लिख रहे हैं वो वेल एंड गुड लिख रहे हैं, पूरे पूरे नंबर आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही केस स्टडी पे बात आती है वो अपनी तरफ से उनको जो चीज़ें लिखनी पड़ती हैं वो इस तरह के सेंटेंस बनाते हैं जिसमें ना इज़ एम आ रहा है, ना जो है वो पास्ट प्रेजेंट का कुछ पता है, और इस तरह से जो अपना सेंटेंस है उसका मतलब ही कम्प्लीटली चेंज हो चुका होता है। ऑल्दो वो उनके जहन में कंसेप्ट सही चल रहा है, लेकिन वो उस तरह से उसको पेपर पे उतार नहीं पा रहे। क्यों? क्योंकि ये लैंग्वेज बैरियर की वजह से। तो बच्चे थोड़ी सी आपको ना जो है वो सेंटेंस फॉर्मेशन में, ये नहीं कहता अभी आप इंग्लिश की किताबें पढ़ने बैठ जाएं और इंग्लिश सीखने लग जाएं, टेंसेस सीखने लग जाएं, लेकिन कम अज़ कम इतना एटलीस्ट होना चाहिए कि अगर आपको अपनी तरफ से सेंटेंस बनाना पड़े तो आप सेंटेंस जो है वो थोड़ा सा अप्रोप्रिएट सा बना पाएँ। ये चीज़ सेंटेंस स्ट्रक्चर के हवाले से भी बहुत सारे बच्चों की जो है वो मिस्टेक्स देखने को मिली हैं। इसके अलावा केस स्टडीज़ बच्चों को सॉल्व नहीं करना आती, तो केस स्टडीज़ के हवाले से मैंने एक वीडियो भी जो है वो बनाई थी इसी चैनल के ऊपर, एक लेक्चर था बिज़नेस लॉ का, उसके साथ भी मैंने जो है वो वीडियो अपलोड की थी। इसके अलावा केस स्टडी के हवाले से सोल्व करने के हवाले से अगर मैं इसमें बात करने लग गया तो वीडियो जो है वो तकरीबन आधे घंटे तक पहुंच जाएगी। तो केस स्टडीज़ के बारे में हवाले से अगर किसी का कोई भी मसला हो तो वो मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकता है SC-E-Learning के प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो मैं उसे जो है वो गाइड कर दूंगा। इसके अलावा वीडियो भी पड़ी हुई है जो SC-E-Learning का हमारा प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर कि how to solve case study specially business law और कंपनी लॉ के हवाले से, तो वो भी आप देख सकते हैं, क्योंकि केस स्टडी सोल्व करने के हवाले से भी बहुत सारे बच्चों की जो है वो कंप्लेंट्स आ रही थी कि हमसे केस स्टडी सोल्व नहीं हो रही। लास्ट थिंग जो कॉमनली मिस्टेक आती है वो है राइटिंग के बारे में। मैं ये नहीं कहता कि आपने बैठ के अपनी राइटिंग इंप्रूव करनी है या आपने जो है वो मोती परोने लग जाना है अपने हाथों से, बिल्कुल नहीं, लेकिन एटलीस्ट इस तरह का लिखा हुआ हो कि एग्जामिनर को समझ आए। देखें आई कैप के एग्जामिनर जो है ना वो बिल्कुल फ्री नहीं होते, मतलब इतने सारे पेपर उनके सामने होते हैं, उन्हें सब चेक करने होते हैं, तो जहाँ पे उन्हें ज़्यादा जो समझ नहीं आ रही होती वर्ड की वो उसको मोस्टली क्रॉस कर देते होते हैं। बात समझिए? तो आपने ये नहीं करना कि जो है वो राइटिंग ज़्यादा इंप्रूव करने लग जाएं, कम से कम इस तरह का लिखें कि वो समझने के काबिल हो, पढ़ने पढ़े जाने के काबिल हो, कि समझ आ रही हो कि बच्चे ने क्या लिखा हुआ है। तो राइटिंग में थोड़ी सी बस इस तरह की जान डालें अपनी कि उसमें कम अज़ कम समझ आए पढ़ने वाले को कि बच्चा लिख क्या रहा है। अगर जो आपने सही लिखा हुआ है लेकिन पढ़ने वाले को अगर समझ नहीं आ रही तो ऑब्वियसली वो उसको ठीक बिल्कुल भी नहीं करेगा। वो मे बी थोड़ा सी एफर्ट करे उसे पढ़ने के लिए, लेकिन जब एग्जामिनर एफर्ट करेगा ना पढ़ने के लिए तो उसे इरिटेशन होनी शुरू हो जाएगी कि यार मैंने सारा दिन इसी बच्चे पे पेपर लगा देना, क्या लिख रहा है, समझ रहे हैं बात को। तो थोड़ी सी अपनी राइटिंग को जो है वो क्लियर करें कि अलहदा अलहदा जो है वो चीज़ों की समझ आए कि क्या लिखा जा रहा है। तो ये तकरीबन जो मिस्टेक्स थी बिज़नेस लॉ के हवाले से बच्चों की सामने आई हैं। इसके अलावा जो है वो और भी अगर आप लोगों को कोई भी किसी किस्म का क्वेश्चन हो आप इस सब्जेक्ट के बारे में रेलेवेंट, तो आप जो है वो SC-E-Learning के प्लेटफॉर्म पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पेपर्स करीब हैं, बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको डिफरेंट किस्म के जो हैं वो क्वेश्चंस होंगे, इश्यूज़ होंगे, ख़ास तौर पे जो ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, यूट्यूब वगैरह से पढ़ रहे हैं, इधर उधर से पढ़ रहे हैं, जिन्होंने लेक्चर परचेज़ नहीं किए या जिनकी फर्स्ट अटैम्प्ट नहीं थी, जिन्होंने लेक्चर ही नहीं लिए, खुद खुद से पढ़ा है। आपको किसी किस्म की भी असिस्टेंस की ज़रूरत होती है तो आप SC-E-Learning के प्लेटफॉर्म पे जो है वो मुझसे राब्ता कर सकते हैं। तब तक के लिए नेक्स्ट इंशाल्लाह जो है वो लेक्चर्स।